बरसात के सीज़न में मिलने वाला ककोरे की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। ककोरे बहुत ही हेल्दी होते हैं और आपको इसे ज़रूर खाना चाहिए। कई सारी बीमारियों से आप इसकी सब्ज़ी खाकर ही बचे रह सकते हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की, ककोरे की सब्ज़ी बनाते हैं। ककोरे की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने लिए हैं 300 ग्राम ककोरे। ककोरे को कई सारे नामों से जाना जाता है। हमारे यहाँ पर इसे ककोरा कहते हैं, कहीं कहीं पर इसे पड़ोरा कहते हैं। आप लोग इसे क्या कहते हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ककोरे को हमने अच्छे से पानी से धो लिया था। इसके बाद ऊपर और नीचे से थोड़ा थोड़ा भाग काट के निकाल दिया और इस तरह से पहले हम इसे बीच से कट करेंगे, फिर हम इसे पतले पतले स्ट्रिप्स में काट लेंगे। आप चाहें तो गोल स्लाइस में भी काट सकते हैं। तो जिस तरह से आप कट करना चाहें उस तरह से काट लीजिए। अगर आप इस मेरी तरीके से पतले पतले स्लाइस में कट करेंगे तो ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसी तरह से सारे ही ककोरे काट के रेडी कर लिए हैं। अब चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पर मैंने रखी है एक लोहे की कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा इसमें। और फिर हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा भुन जाएगा, हम इसमें डाल देंगे प्याज और थोड़ी सी हींग भी डाल दी हमने। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और प्याज को अच्छे से भूनेंगे। तो हल्का गुलाबी होने तक ही हमें प्याज को भूनना है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे। और अब हमने इसमें डाल दिया है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो अदरक लहसुन को फाइन चॉप करके भी डाल सकते हैं। प्याज हल्की सी पिंकिश कलर की हो गई है तो हम इसमें डाल देंगे ककोरे और इसी के साथ साथ हम इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम में हम इसे इसी तरह से चलाते हुए एक से दो मिनट तक भून लेंगे। तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है इसमें। और हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने से ककोरे जो हैं वो मॉइस्चर रिलीज करेंगे और जो सब्जी है वो अपने ही मॉइस्चर में पकेगी। जब कोई सब्जी अपने ही मॉइस्चर में पकती है तो उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो यहाँ पर बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, बस तेल थोड़ा सा ज़्यादा डालना होगा। तो ये देखिए, अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके मीडियम फ्लेम में हम इसे आठ से दस मिनट तक कुक करेंगे। और बीच-बीच में ढक्कन हटा करके आपको इसे ऐसे चला देना है ताकि सभी तरफ से हमारे जो ककोरे हैं अच्छे से पके। तो बस बीच में मैंने इसे दो बार ऐसे बीच में चला दिया था और आप देख सकते हैं हमारे जो ककोरे हैं बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। बाकी का जो बचा हुआ है उसे हम मसाले के साथ कुक करेंगे। तो अब इसमें जाएगा लगभग एक से डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर डाला है हमने और एक टमाटर को हमने ऐसे स्लाइस में कट करके डाला है। तो मिक्स करेंगे अच्छे से।
और इसे हम इसी तरीके से बीच-बीच में चलाते हुए एक दो मिनट तक भून लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे हल्का सा भून लिया है। आप चाहें तो इसे इसी तरीके से खुले में ही पका सकते हैं या फिर चाहें तो इसे थोड़ी देर के लिए ढक के भी पका सकते हैं। थोड़ा सा हम डाल देंगे अमचूर का पाउडर, जो कि इसमें अच्छी सी खटास देगा। मिला दिया अच्छे से और अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके बस दो मिनट तक कुक कर लेंगे। दो मिनट में ही जो मसालों का अच्छा सा फ्लेवर है वो ककोरे के अंदर भी बढ़िया से आ जाएगा। तो ये देखिए दो मिनट मैंने इसे ढक के पकाया है और ये देखिए कितने बढ़िया हमारी ये ककोरे की सब्जी बनके तैयार हुई है। डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्जी बनी है। आप भी इसे एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो गैस हमने बंद कर दी है और इस हेल्दी सी सब्जी को हम निकाल लेंगे एक सर्विंग प्लेट में। इसे गर्मा-गर्म रोटी या पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो भाई बरसात के मौसम में इस सब्जी को ज़रूर बनाइएगा। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।